गुड मॉनिं गाईज स्वागत आप सभी का जी के जुमें तो बीपेसी सेक्षिनल प्रैक्टिसेट नंबर चार को आज हम कंप्लीट करेंगे और यह जो बीपेसी सेक्षिनल टेस्ट देख रहे हैं यह एंसींट हिस्ट्री का है और यह विश्वसनिय पुस्तक एडूटेरि की एक महत्कुन विधी है ठीक है दूसरा है रेडियो कार्बन का अर्ध जीवन काल 10,000 वर्सों का होता है तीसरा है रेडियो कार्बन विधी द्वारा 10,000 साल पुरानी वस्तुओं का काल निधरन किया जा सकता है चौथा इम्रित वस्तुओं में भी C14 के घटकों का जर नहीं है बलकि 5568 वर्स है ठीक है तीसरा कथन भी गलत है कि रेडियो कार्बन विधी द्वारा 10,000 साल पुरानी वस्तुओं का काल निधरन नहीं किया जा सकता है ठीक है नेक्स्ट है म्रित वस्तुओं में भी कार्बन 14 के घटकों का विगटन और समान अनुपात में होता है तो यह कथन गलत है क्यूंकि यह मात्रा जो है समान अनुपात में घटती है तो हमारा आंसर क्या है option number C केवाल एक कथन सही है नेक्स्ट है सीला लेखों एवं अन्नी पूराने अभी लेखों के अधियायन को क्यात आ जाता है तो सीला लेख और अन्नी पूराने अभी लेख होते हैं उनके अधियायन को हम पहलियोग्रापी कहते हैं तीसरा नमर प्रश्ण है रिक तस्थानों की पूर्ति करना ठीक है भारत में सबसे प्राचीन और पठन ये सीला लेक मौरी समराख असोग के हैं वे आम तोर पर ईशापुरू तीसरी सतावदी में डैस लीपी और डैस भासा में लिखे गए हैं तो लीपी देखिए वो ब्रा प्राकृत भासा अप्षन नमर बी इसका अंसर है चोथा है असोग के सीला लेक सर परथम कब और किसके द्वारा पढ़े गये थे तो यह सबसे पहले जैम्स प्रिंशब के द्वारा पढ़े गया थे तो दोनों अप्शन में है और अगर डेट की बाद की जाए तो वो स्रोथ सुत्र और ग्रिय सुत्र पहला है गनीत और ज्यामिति से संबंदित है उसके बाद दूसरा हो जाएगा स्रोथ सुत्र है राज्याविशेग और समारो से और ग्रिय सुत्र है विभीन प्रकार के धार्मिक संस्कार ये सुन के ही पता चल रहा था ग्रिय सुत्र हो जाए चलिए छट्टा देखते हैं वेदांगों की कुल संख्या कितनी है तो वेदांगों की संख्या यह एक लगवाग एस्टेटिक टैप पर क्वेश्चन है दच्छिन भारत के पुरातात्विक खुदाई में ऐसे स्थल बहुत आयत में मिले हैं जहां बड़े-बड़े पत्थरों के बीच लोगों को उनके औजारों हत्यारों और अन्य शामागरियों के साथ दफनाया गया है इसे कहा जाता है तो इस अस्थान को क्या कहा जाता है मे मेगालिथ दच्छिन भारत की पुरातात्विक खुदाई की सबसे प्रमुख विशस्ता है मेगालिथ संस्कृति का पायजाना यहां के कुछ लोगों को अनिक और जारों हत्यारों और आन्य सामागरियों के साथ बड़े-बड़े पत्थरों के बिच दफनाये जाने का प् अप्सन नंबर डी में ही आंसर मिलिया हमें कभी-कभी देखे एक पता होने से भी हमारा आंसर पाता चल जाता है दूसरा है बुर्ज होम है कश्मीर में कोली हवा यानि कुल दिहवा जो है कुल दिहवा हो जागा उत्तर प्रदेश और उतनूर उतनूर की बात कि जाए तो और नेक्स्ट है पिकली हल करनाटका में यानि पांच का पांच हो जागा हमारा आंसर क्या ओक्सा नंबर डी नाइन्थ नंबर देखते हैं निमलिकित करनों पर विचार करें पहला है भारतिय उकमाद्वीप में नव पसान यूग इसा पुरुसाती सताब्दी के आसपस नव पसान काल के लोग पहारी बस्तियों से दूर भी बस्तियां स्थापित करने में सफल रहे हैं तो क्रेशन पुझा जारा है क्या सत्ती कथन कौन सा है उप्रोक्त में से कौन सा कथन सत्ती है इसका अंसर है ऑप्सान नंबर एक केवले भरतिय उप महाद्वीप में नव पसान यूग की सुरवात पस्चिमी एसिया के तुलना में थोड़ा देर से शुरू हुआ फिर भी इसा पूर्व सात्वी सत्त्राब्दी में इसकी सुरवात हो चीकी थी अता कथन एक सही है लेकिन नव पसान यूगिन लोगों के सामने एक गंभिर चुनावती भी थी और वह था यंत्रों का एक सीमित दाइरा दूसरे सब्दों में हम कह सकते हैं कि चुकी वे पत्थर से बने अवजारों और हत्यारों पर निर्भर थे अता वे पहाड़ी छेत्रों से दूर बस्तियां स्थापित नहीं कर सके थे वे केवल पहाड़ी चट्टानों और पहाड़ी पहाड़ी लाके के रोहतास जीले में में सधिते तो न अंजर रहरे iç रखना हैयां चीरांथ कहां है है बा तो यह मिला है बुर्ज होम से ठीक है नेक्स्ट है निम्लिकित तामर पालीन संस्कृतियों पर विचार कीजिए यानि तेरहवा नमर देखते हैं संस्कृति आहर्र पाला क्ला क्या्कार हो जागा 3142th पहला ऌहर्भ पर देती हूं कि याद याद कर सके इसका हो जागा एक एसथे सो से बूलते हैं अच्युंन स्वत धृट से पंदर्रा सो बी सी यानि इसा पूर्व थिक है दूसरा हो जएगा कॉर्ता तामड़ पासां शंसक्रती ये pr़ेपने और 2800 महाराश्ट्रा यह हो जागा 1400 से 700 इसा पुर्व तो यह सून कर अपनीक सकते हैं चलिए नेक्स्ट है सूची एक टूची में दो फेला में लिए कामर पसान संस्कृति एक अवस्था होगा मुझे पता है एला नामेक्स मर्दिप्रदिस है आप सभी पता होगा कि दो यह चाहिए यानि के अवरा अंसर अ यहां पी में होना चीए चलीए चलिए इसका अंसर देख लेते हैं पहला को जागा पांडू, राजर, धीवी ये पस्चिम बंगाल में थीक है तो पहला को जागा तीन और सनमर बी में है आंसर भी ये दूसरा है गनेश्वर गनेश्वर जो है रजस्थान में एरन मधि प्रदेश और इनाम गां महाराश्वर में 15 नमद्य प्रश्ण अंधियोटि के संस्कृति का विकास मुखेता प्रवरान अधि किनारे हुआ था जोर्भे संस्कृति के विकास बुखेता 2.000 इसा पुरुभत तक हैं इस संस्कृति पर दच्छिन के 9 पास्था संस्कृति के Chief तो भी विदमान पाएगे हैं जोर्वे संस्कृति का सबसे बड़ा स्थल नेवासा है तो देखे इसका अंसर है अपसे नबर भी एक और तीन केवल सही है पहला महाराश्ट की जोर्वे संस्कृति का विकास मुखिता प्रवरा नदेख किनारे हुआ है और तीसरा इस संस्कृ संस्कृति के तत्तु भी विदमान पाएगा है दूसरा कथन तो आपने एक्जाम्पल में देख लिया था कि 1400 से 700 इसा पूरुका है इसलिए गलत हो जगा 1400 से 700 ठीक है और चौथा है जोर्वे संस्कृति का सबसे बड़ा स्थल जो है नेवासा नहीं बलकि दाइमाबाद है नेक्स्ट है किस स्थाल के लोग विविद प्रकार के अनाज जैसे की बेर, अलसी, कपास, राई, बाजरा, मोटे अनाज, आधी का उत्पादन भायोतायात में करते थे इसका अंसर हो जगन नवदा तोली महराष्ट में नर्मदा नदी के किनारे इस्थित है नवदा तोली जो लगवग सभी अनाज यहां पर पाए गये हैं सायद ही भारत के किसी अनेस्थाल पर खुदाई के परणाम सरूप एतने सारे अनाज नहीं पाए गये है यहां से प् तामर पाषान कालिनस्थाल का संबंद बिहार से नहीं है सिर्थराण सौनपूर ne होगा अन्सवर नहीं होगा還 Story नरहन भी इसी छेद्र का एक अन्य mussoth तो अपने जान लिया खेराडी कहां पर है उत्तरपड़ेश में नेक्स्ट है कथन और कारण पहला तामर पशान काली लोग मवेसी जैसे भेड़ पक्री आधी पालते थे और उन्हें आंगन में बानते थे दूसरा है उन जन्मरों कव्योग दूदेवं गब उत्पादों के लिए किया जाता था इसका अंसर है यह सही है और आर गलत है कैसे तामर पसान संस्क्रीतियों की भी अपनी सिमाई थी ऐसी अनेक साचे प्राप्त हुए हैं जिसके अधार पर यह कहा जा सकता है कि तामर पसान काली लोग मवेसी जैसे कि भेड़ बक्रिया आधी को पालते थ पर पालतु जैनवरों का प्योग खाने के लिए होता था और दू देवं अन्य गवी उत्पादों के लिए इनका इस्तमाल नहीं होता था इसलिए कारण गलत है आंसर बता दूमें ए सही है और आर गलत है नेक्स्ट है हडप्पा सभेता के संबंद में निमलिकित कत्मों प पुरीं के तीसरी और दूसरी सताब्दी की दुनिया की सबसे बड़ी सब्गेता मानी बिल्क्ल सही हडप्पा नामा का स्थल पाकिस्ता नजम पहीं बल्कि पंजजाब पर फडमी इसलिए चोंथा नमर के था hij उत्झा प्रू से हुआ है है कि अगती है बीच नमर्प्राश्ण है अगपास्थल उर अबस्थिति पहला है काली बंगा तो तो यह जागा एक तीतरा का झाटीन विगा दूथरा है बनावली मनावली हर्याना में है तो दूसरा पर जागा चार कैना आलमगीर पुर उत्तर प्रदेश में हैं औ सब्सक्राइब महबन नाम क्या था तो देखे इस तरह के फैक्ष्प्रश्ण भी पूछे जा सकते हैं इसलिए एकदम याद रखे ग्यारा दस्मल्लव आठ हाट मीटर इसकी लंबाई थी साथ पॉइंट जीरो एक मीटर चोड़ाई और दो पॉइंट चार तीन मीटर इसकी गहराई थी तो आपसा नंबर सी इसका नहीं डी डी इसका अंतर साथ कोईंट चार नेक्स्ट आगे देखते हैं रिक तस्थानों के पूर्ति विकल्फ में दिए उचित सब्द के अधार पर करना है पहला काली बंगा के डैस हिस्से में भी इट के चबूतरे हैं जिसका इस्तमाल अन्नागार के लिए होता तो यह जग दक्षिन आलम गी काली बंगा के दक्षिनी हिस्से में इटे के चबूतरे थे जिसका इस्तमाल अन्नागार के रुप में होता था नेक्स्ट है हडपा सब्दा कि धातो यूग से संबंदित मानी जाती है तो यह काश यूगिन सब्दा थी एतिहासिक विकास की क सब्दाब में सब्दाश संस्क्रिति का विकास कैसे वुआ पूरापासान माध्यपासान नव पासान ताम्र पासान काश यूगिन और लोह यूगिन हडपा सब्दा के कोटी में आता है में सपटामिय और हडपा सविता के नगरों के बीच वैपारिक गतिवीधियों के परियाथ साथ चिप्राप्त हुआ है में सपटामिया के गरंतों में हडपाई चित्रों के लिए किस नाम का परियोग हुआ है तो इसके लिए मेलूहा सब्द का परियोग हुआ है 25 का आंसर जग अप्षा नमबर सी नेक्स्ट है हडपस सेविता के मुहरों पर तीन सिंग वाले सिर के एक योगी की चित्र प्राप्थ हुआ है मूद्रा चित्रित है जिसके पास कुछ पसुओ के चित्र भी उद्किर्ण क काश्य निर्मित एक अर्ध नगन महिला नर्तिकी की मुर्ति हडपा सेविता के किस स्थान से प्राप हुई है तो इस महिला की मुर्ति जो है हडपा नामा का स्थल से प्राप हुई है आर इस सब्द किस बात का संकेता है आर इस सब्द एक राजनितिक समुदाए समाजिक सम भारोपियः भासा सजुड़े अभिलेग और उनकी प्राप्ती का स्थल पहला है कस्षिट अभिलेग यह हुद लिए इरान से प्राप्त हुआ है दूसरा हे हिटी अभिलेग हितिती अभिलेग टुर्की इंथ्थी नि अभिलेग सृ्या से आंसर नमप्र चलिए आगे देखते हैं कथन और कारण फिक है इंडो आरियन समुदाए के लोग कभिलाई और गैर कभिलाई संघर्स में हर जगा सफ़र रहे है दूसरा है कारण मतलब इंडो आरियन के पास अस उसकती राथ कवच और बहतर हतियार थे तो देखिए दोनों ही कथन सही है और कथन की कारण जो है कथन की सही प्याक्या करता है इसलिए आंसर जोग अपसे नमरे निमलिकित रिग वैदिक संस्थानों पर विचार करें सभा समीती विदत और गण उप्रवक्त में से किन संस्थाओं में महिलाएं भी भाग लेती थी तो यह हो जागा सभा और विदत रिग वैद में सभा समीती विदत और गण जैसे कई कविलाई या नातेदारिय धारित जन संभू का उलेक मिलता है यह विचार विमर्स की संस्थाएं थी और इसमें से कुछ में राजनेती गतिवीदियों का भी संचालन किया जाता था इन संस्थाओं द्वारा सामरीक और धार्मिक युजन कभी प्रबंद किया जाता था रिग वैदिक उधारन सेयस पर्ष्ठ होता है कि सभा और विदत नामक संस्था में महिलाएं भी भाग लेती थी ठीक है इसलिए इसका अंतर जाव सभा और विदत एक और तीन नेक्स्ट है सुद्र सब्द का उलेक पहली प कि और ग्यार के देउता क उलेक हुआ है तो जयल के देउता वरून को जयल के देउता के रूप में व्लेक हुआ है नेक्स्ट है निम्लिफी कतनों पर विचार करें रिगवेदिक काली लोगों का मुख्य व्यवशाय पशुपालन था रिगवेदिक लोगों को क्रीशी के ज्ञान का अभाव था तो 34 का अंसर जो है केवल एक कथन साई है कि रिगवेदिक काली लोगों का मुख्य व्यवशाय पशुपालन परियोग नहीं हुआ है इंद्र सब्द का दोशोग जन सब्द 275 और 20 सब्द एक बर भी परियोग नहीं सब्द का परियोग हुआ है 250 बार अगनी सब्द दूसरा सब्द दोसोग सब्द का एक बर परियोग नहीं हुआ है इंद्र का 250 बार उसके बाद अगनी देव का 200 जबकि जन सब्द 275 बार आया है जब्द विश सब्द 170 बर तो आंसर क्या हो जागा पहला को हो जागा पांच दूसरा का हो जागा एक पांच एक तो आपसर नमर बी में है आंसर आपसर नमर बी ठीक है चलिए नेक्स्ट है रिगवेद में किस नदी को सबसे पवित्र नदी माना गया है तो रिगवेद में सरस्वती को सबसे पवित्र नदी माना गया है निमलिकित में से कौन सा उत्रवैदिक जनपद अपने दार्शनिक राजाओं और ब्राहमन सास्त्रीयों के लिए विसेश रूप से प्रसित था तो कौन सा उत्तर वैदिक जनपद अपने दार्सिनिक राजाओं और ब्राह्मन धर्म सास्त्रियों के लिए इस रूप से जाना जाता था तो वह हो जागा पांचाल वर्तमान में जो उत्तर पर्दिस के बरेली बंदायों और फरुका वाजीला है वही पर निम्लिकित में से किस देवता के स्लोक के साथ पाठ किये जाने वाला नुष्ठान भी बताए गया है तो यह हो जागा यजुर्वेद निम्लिकित उत्तर वैदिक जनपदों पर विचार कीजिए उप्रोक्त में से कहा इसा पूर्व छे सो के आसपास उपनी इश्यदों का सं पंचाल और विदे मिम्लिकित भातियदर्सन प्रनाली की किस साथा का सब्सक्राइब नुष्ठानों को जायत सिद्ध करने के लिए तर्क का इस्तमाल किया जाता था और मुक्ति की प्राप्ति उनके प्रदर्शन पर निर्भर था मिमान सा दर्शन के अनुशार वेध ही सासवत सत्य है यह एक अध्यात्मीक दर्शन था ना कि भौतिक वादी दर्शन था जिसके प्रतिवादक चरवाक थे इस दर्शन के इह लोक इह लोक यानि कि भौतिक विश्व के साथ कहरे संबंद के मातु पर बल दिया और परलोग के अस्तितु को पूर्णताया नाकार दिया किसने लोकायत ने विशेशिक दर्शन भौतिक तत्व या द्रवी की चर्चा को विशेश मातु देता है अता यह भी एक भौतिक वादी दर्शन है हमारा अंसर क्या जाएगा मिमांसा इसका सब्सक्राइब करक्या है तर्क और व्याख्या की कला नेक्स्ट एक ताली श्वा नमर्ट रशन तो गाइस हम दूसरे पाइट में करेंगे सब्सक्राइब तो विडियो दिखने के लिए थेंक यू